vivo जो है अपने स्मार्टफोन्स में कैमरा हार्डवेयर पे फोकस करने के लिए ज़्यादा फेमस है और vivo x hundred जो है इसका जीता जागता सबूत है। लेकिन जहां बात आती है परफॉर्मेंस की तो vivo के ही एक स्पिन ऑफ ब्रांड की बात आ जाती है जिसको हम लोग iQOO के नाम से जो है जानते हैं। iQOO brand जो है अपने स्मार्टफोन्स में जो है पावरफुल प्रोसेसर्स लेकर आता है at a premium mid range price and iQOO twelve is the latest performance beast in the Indian market right now. साथ ही इस फोन में बहुत सारे स्पेसिफिकेशंस ऐसे भी दिए गए हैं जो इसको एक फ्लैगशिप लेवल पे लाकर खड़ा कर देते हैं। तो इस वीडियो में हम इसी iQOO twelve के बारे में जानेंगे। At the end of the video आपको ये भी पता चल जाएगा कि जिस प्राइस पे ये लॉन्च किया गया है क्या ये एक अच्छा डील साबित होगा आप लोगों के लिए या नहीं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों यही रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, अगर आप चैनल पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा और हमारे इस चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों परफॉर्मेंस से ही शुरू करते हैं। iQOO twelve में आपको latest Snapdragon eight Gen three processor देखने को मिलता है जो कि दो हज़ार चौबीस के सभी फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स का प्रोसेसर है। इसमें आपको फास्टर सी पी यू परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, पावरफुल और पावर एफिशिएंट जी पी यू performance देखने को मिलेगा विथ बेटर रे ट्रेसिंग। एक नया ए आई इंजन यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। साथ ही इस प्रोसेसर के कारण कैमरा प्रोसेसिंग में भी काफी इंप्रूवमेंट हुई है। अगर आप बेंचमार्क स्कोर्स को कंसीडर करते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत ही ज्यादा स्कोर्स जो है देखने को मिलेंगे, लेकिन जब आप प्रैक्टिकली इस फोन को यूज करेंगे तब आपको जो है सही फर्क जो है समझ में आता है। यानी दोस्तों आप इस फोन में हाई ग्राफिक्स के गेम खेल सकते हैं, वो भी काफी देर तक खेल सकते हैं। फोन उतना ज्यादा हीट होते हुए आपको फील नहीं होगा। एक रीजन ये भी है कि इसमें एक बहुत ही बड़ा जो है वेपर कूलिंग चेम्बर जो है प्रोवाइड किया गया है, जिसके कारण जो है वाइल गेमिंग थ्रॉटलिंग भी बहुत कम देखने को मिलती है और स्मूथ गेम प्ले जो है आप एक्सपीरियंस करेंगे। डे टू डे टास्क की बात करें दोस्तों तो फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है, काफी फास्ट फील होगा आपको ये smartphone. It is one of the most powerful Android smartphones available till now. इस smartphone में आपको बारह जी बी या फिर सोलह जी बी की L P D D R five X की रैम और दो सौ छप्पन या फिर पाँच सौ बारह जी बी की यू एफ एस फोर की स्टोरेज भी देखने को मिलती है। ऑन the software side आपको Funtouch O S fourteen देखने को मिलता है जो कि android फोर्टीन पर बेस्ड है। साथ ही ब्रांड यहाँ पे तीन मेजर ओ एस अपडेट्स और चार साल तक के सिक्योरिटी पैचेस देने का भी प्रॉमिस करती है। साथ ही Funtouch O S के कुछ कूल फीचर्स भी यहाँ आपको दिए हुए हैं, यानी कि वॉल्यूम डाउन की को आप किसी भी पार्टिकुलर ऐप को ओपन करने के लिए जो है कस्टमाइज कर सकते हैं। फोन को आप एज अ रिमोट यूज करके जो है अपने अप्लायंसेस को भी कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें I R blaster जो है प्रेजेंट है। हालांकि ये गेमिंग फोन नहीं है, लेकिन आपको एक गेमिंग फोन का जो है फील बिल्कुल दे देगा। So overall it is a good software experience, but One U I या फिर स्टॉक android के लेवल का एक्सपीरियंस डेफिनेटली नहीं है। Here the display is very colour accurate. Six point seven eight inches की आपको एक फ्लैट ट्वेल्व सिक्सटी पी की L T P O AMOLED display देखने को मिलती है, जो कि काफी ज्यादा शार्प भी है। ऑलमोस्ट फोर फिफ्टी थ्री की पी पी आई डेंसिटी आपको देखने को मिलती है। साथ ही H D R ten plus certified display भी है, वन बिलियन कलर्स भी जो है शो करती है और जो पीक ब्राइटनेस है वो थ्री थाउजेंड निट्स तक की जाती है। हालांकि प्रैक्टिकल कंडीशंस में इतना ज़्यादा ब्राइटनेस लेवल जो है कभी भी रीच नहीं करता है डिस्प्ले, लेकिन इतना कह सकता हूँ कि आउटडोर विजिबिलिटी में आपको जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। डिस्प्ले का जो पीक रिफ्रेश रेट है वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का, वो सिर्फ गेमिंग के लिए ही अवेलेबल है। बाकी वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे चलती है ये डिस्प्ले जितने कंपैटिबल ऐप्स हैं उनमें, और आइडल मोड पे जो है वन हर्ट्ज पे जो है स्विच भी हो जाती है। एक और चीज काफी अच्छी लगी मुझे इस डिस्प्ले को लेकर कि यहाँ आपको बेजल्स जो है वो काफी यूनिफॉर्म मिल जाते हैं और जो सेंटर होल पंच है उसका साइज भी जो है काफी कम है। बाकी डिवाइस का लुक और फील काफी ज्यादा प्रीमियम है। दो कलर्स अवेलेबल हैं, ब्लैक जिसको अल्फा का नाम दिया गया है और व्हाइट जिसको लेजेंड का नाम दिया गया है। और व्हाइट कलर्स में जो बी एम डब्ल्यू मोटरसाइकिल्स का लोगो है वो भी काफी अच्छा लगता है देखने में। एक्चुअल में इसका व्हाइट वाला कलर मुझे पर्सनली काफी पसंद है, काफी ज्यादा अपीलिंग भी लगता है। फोन ग्लास बैक होने के कारण जो है काफी ज्यादा स्लिपरी है और जितने एल्यूमिनियम्स के फ्रेम्स है चारों तरफ वो भी काफी ज्यादा ग्लॉसी है। I P sixty four की यहाँ पे डस्ट और स्प्लैश रेजिस्टेंट की रेटिंग देखने को मिल जाती है। सो पानी वगैरह से जो है बचा के रखना होगा। एक और चीज जो काफी अच्छी लगती है डिजाइन में और काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है वो इसका कैमरा डिजाइन। यहाँ पे स्क्वायरिश कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलता है और इस कैमरा मॉड्यूल के कारण जो है फोन काफी ज्यादा एलिगेंट भी लगता है देखने में। डेफिनेटली ये फोन लाइट वेट नहीं है, ऑलमोस्ट टू हंड्रेड ग्राम्स का है और ई सिम का सपोर्ट यहाँ आपको देखने को नहीं मिलता है, यानी कि दो नैनो सिम आप लगा सकते हैं। इसके अलावा WiFi seven, Bluetooth five point four, N F C का सपोर्ट यहाँ दिया हुआ है। स्टीरियो स्पीकर्स जो है काफी डिसेंट परफॉर्म करते हैं। बायोमेट्रिक सिक्योरिटी के लिए जो है optical under display fingerprint scanner देखने को मिलता है जो कि काफी ज्यादा फास्ट है और लगभग जो है बारह फाइव जी बैंड्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इससे और ज्यादा फाइव जी बैंड्स होते तो ज्यादा अच्छी बात होती। बैटरी काफी बड़ी देखने को मिलती है फाइव थाउजेंड एम ए एच की और वन ट्वेंटी what की जो है वायर्ड चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है, जो इस डिवाइस को फुल चार्ज कर देगा ऑलमोस्ट छब्बीस मिनट्स के अंदर। बट वायरलेस चार्जिंग को ये डिवाइस जो है सपोर्ट नहीं करती है। बैटरी बैकअप जो है फोन का काफी अच्छा है, एक दिन का बैटरी लाइफ इजीली आपको निकाल कर दे देगी। iQOO twelve में आपको पचास मेगापिक्सल का मेन लेंस देखने को मिलेगा ओ I S के सपोर्ट के साथ। इसके अलावा चौंसठ मेगापिक्सल का एक पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस देखने को मिलेगा थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ और साथ ही पचास मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलेगा एक सौ उन्नीस डिग्री फील्ड ऑफ व्यू के साथ। अल्ट्रा वाइड लेंस और टेलीफोटो लेंस दोनों में ही ऑटो फोकस यहाँ पर मिल जाता है। इसका मतलब ये है कि दोनों लेंसेज से ही आप क्लोजअप शॉट्स ले सकते हैं। इन तीनों लेंसेज से जो फोटोज आते हैं उनमें काफी हाई लेवल ऑफ डिटेल्स पाई जाती हैं। एक्सपोजर भी जो है काफी अच्छा मिल जाता है आपको।
प्लेजेंट शार्पनिंग जो है देखने को मिलती है, साथ ही डायनेमिक रेंज और कॉन्ट्रास्ट भी जो है वेल बैलेंस्ड मिल जाता है। अच्छी बात यह है कि तीनों ही लेंसेज से जो फोटोज आते हैं उनमें कलर शिफ्ट आपको देखने को नहीं मिलता है। तीनों ही लेंसेज से पोर्ट्रेट शॉट्स जो है खींचे जा सकते हैं, लेकिन मेन कैमरा के जो टू एक्स डिजिटल जूम वाले पोर्ट्रेट्स होते हैं वो काफ़ी अच्छे निकल कर आते हैं। नाइट मोड भी जो है काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। यहाँ पे मेन लेंस और टेलीफोटो लेंस से जो नाइट शॉट्स निकल कर आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होते हैं और उनमें नॉइज़ भी काफ़ी लो होती है। बट नाइट टाइम में अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस से जो फोटोज़ आते हैं वो उतने ज़्यादा ब्राइट नहीं होते हैं, यानी कि ओकेश क्वालिटी के फोटोज़ मिलते हैं। टेलीफोटो लेंस से जो क्लोजअप शॉट्स निकल कर आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा शार्प होते हैं with nice colour reproduction. Ten X तक लॉसलेस जूम फोटोज भी आप ले सकते हैं टेलीफोटो लेंस से, which are surprisingly good. जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस से भी आप क्लोजअप शॉट्स ले सकते हैं, बट टेलीफोटो लेंस वाले लेवल के क्लोजअप शॉट्स यहाँ आपको देखने को नहीं मिलते हैं। मेन कैमरा से आप eight K up to thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और ई I S के कारण जो है अच्छी खासी स्टेबिलिटी आपको वीडियोस में मिल जाएगी। साथ ही मेन कैमरा नाइट टाइम में भी फोर के वीडियोस को सपोर्ट करता है, which are very excellent. But night time में जो है टेलीफोटो लेंस और अल्ट्रा वाइड लेंस से उतनी अच्छी क्वालिटीज की वीडियोज आप नहीं ले सकते हैं। सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा यहाँ आपको मिल जाता है। सेल्फी में जो है काफी एक्यूरेट कलर्स जो है देखे जा सकते हैं, एक्सपोजर भी काफी अच्छा है, लेकिन डिटेल्स जो है और ज्यादा होने चाहिए थे। फ्रंट कैमरा से आप टेन एटी पी के ही वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं up to thirty F P S, यानी कि एबव एवरेज क्वालिटी के सेल्फी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। प्राइस की बात करें दोस्तों तो इस फोन का जो लोअर वेरिएंट है वो fifty two triple nine rupees पे अवेलेबल है और जो हायर वेरिएंट है वो फिफ्टी सेवन ट्रिपल नाइन के अराउंड जो है अवेलेबल है। फ्लिपकार्ट पे जो है फिलहाल ये फोन मुझे देखने को नहीं मिला है, तो मैं अमेज़न की ही प्राइसिंग यहाँ आपको बता रहा हूँ। सो, दोस्तों ये रहे सारे स्पेसिफिकेशंस इसी iQOO twelve के बारे में। डेफिनेटली इस फोन में कुछ फीचर्स जो है मिसिंग है, बट प्राइस को भी हमको ध्यान में रखना होगा यहाँ पे। और इस प्राइस पॉइंट पे इतना अच्छा फ्लैगशिप प्रोसेसर और इस हद तक का परफॉर्मेंस मिलना जो है काफी रेयर है। सो, अगर परफॉर्मेंस जो है आपकी पहली प्रायोरिटी है then iQOO twelve is a worth recommendable smartphone for you. So दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। I am sure कि ये वीडियो आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव साबित हुआ होगा। तो दोस्तों जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। इसी तरह हमारे चैनल को जो है सपोर्ट करते रहिए। अगर आप नए हैं तो subscribe जरूर करते हुए जाएं और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों पीस।